जोहार साथियों, आप सभी को jharkhand NoteBook चैनल में हार्दिक स्वागत है। इससे पहले के सेशन में हम लोग क्लास वन टू फाइव का सिलेबस का डिटेल्स में चर्चा किए थे और इस सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे क्लास सिक्स टू एट यानी कि स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य का सिलेबस का। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दें कि जितने भी भारत की टीचर रिक्रूटमेंट का एग्जाम होती है उनमें से सबसे जो है घटिया सिलेबस झारखंड का है। आप क्यों घटिया बोल रहे हैं? क्योंकि आप देख पा रहे होंगे कि केवीएस, एनवीएस ये सब जितने भी स्कूल्स है यानी कि नेशनल लेवल के एक बहुत ही रोल प्ले करती है ये सारे स्कूल, केवीएस हो गया, एनवीएस हो गया, इन लोगों का अगर टीचर रिक्वायरमेंट का सिलेबस को देखेंगे आप और झारखंड का टीचर रिक्वायरमेंट को सिलेबस को देखेंगे आप तो दोनों में आकाश जमीन का अंतर है। आप देख पा रहे होंगे कि क्लास सिक्स टू एट के टीचर बनने के लिए आपको टोटल चार पेपर देना होगा। कितना पेपर देना होगा? चार पेपर। और साथ ही आपका चार पाली में एग्जाम लिया जाएगा, यानी टोटल आपका दिन भर में जो एग्जाम होगा कितना घंटे का होगा? दो दो चार, दो छः, छः तीन नौ घंटा। नौ घंटा का एग्जाम देना होगा, जो कि आपका यूपीएससी मेंस का जो एग्जाम होती है उसमें आपका नौ घंटा का एग्जाम होता है। कितने घंटे के एग्जाम होते हैं? दिन भर में दो पेपर होता है तो उसमें भी हमको लगता है छः घंटा का एग्जाम होता है, बट इसमें आपका नौ घंटा एक ही दिन में नौ घंटा आपको एग्जाम देना। आप समझ पा रहे होंगे, समझ रहे हैं ना आप? नौ घंटा आपका एग्जाम देना होगा आप। और आप यूपीएससी का प्रीलिम्स का एग्जाम देखेंगे वहां पर भी आपको तीन तीन घंटा करके छः घंटा का समय दिया जाता है, या वैसा ही कुछ होगा। तो आप यूपीएससी का भी जो नंबर ऑफ पाली है एग्जाम, एक दिन में एग्जाम लेने का जो समय सीमा है ये तो पार कर दिया है, चार पाली में आपको एग्जाम देना होगा। तो चलिए कुछ भी हो, ये फाइनल सिलेबस है, इसमें कोई चेंज हमको नहीं लगता होगा और आपको आप इसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना चाहिए। चैनल में नए हैं तो चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और साथ ही क्लास वन टू फाइव का सिलेबस को आप देख लेंगे, बहुत ही बेहतर ढंग से समझाया गया आपको। और अभी आपको क्लास सिक्स टू एट वाला आपको बहुत ही बेहतर ढंग से समझाया जाएगा। इसके बाद आपको सिलेबस को लेकर कोई भी वीडियो आपको देखना नहीं है, सीधे आपको प्रिपरेशन करना है और अपना जो है जॉब सिक्योर करना है। ये सिलेबस आपका पचास हज़ार जो भर्ती है उसमें अप्लाई होगा। अभी जो छब्बीस हज़ार आया है उसके लिए भी है और आने वाले छब्बीस हज़ार के लिए भी यही सिलेबस रहने वाली है। तो सबसे पहला पेपर जो है आपका वो पेपर वन होगा और पेपर वन जो है आपका वो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा आपका, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, हंड्रेड मार्क्स के लिए पूछा जाएगा और टोटल आपका समय दिया जाएगा इसमें दो घंटा का। इसमें कौन कौन सा पेपर है आपका? मैट्रिक लेवल का जो एग्जाम के अकॉर्डिंग आपका हिंदी, इंग्लिश, संथाली, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, खोरटा। बट ऐसा नहीं कि मैट्रिक लेवल पर झारखंड से बंगाली भी बहुत लड़के लोग चूज करते हैं बच्चे, तो उन सारे बंगाली पेपर को यहाँ पर हटा दिया गया है, बंगाली को नहीं दिया गया है। इन सारे लैंग्वेजों में से कोई लैंग्वेज पेपर एक आपको चूज करना होगा और ये थर्टी परसेंटेज मार्क्स आपको इसमें लाना होगा। ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, यानी कि ये मेरिट में ऐड नहीं होगा, क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, ये आपको क्वालिफाई करना बस सिंपल, ये आपको मेरिट से कोई लेना देना नहीं है पेपर वन का।
बट आपका मेरिट में नाम आने के लिए पेपर वन का क्वालिफाई होना जरूरी है। अब हम लोग बात करेंगे पेपर टू का। तो पेपर टू में आप देखेंगे तो पेपर टू आपका क्या है, इसमें भी आपका लैंग्वेज पेपर है। इसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, हंड्रेड मार्क्स के लिए पूछा जाएगा, समय आपको दो घंटा दिया जाएगा। कौन कौन सा पेपर है इसमें लैंग्वेज का? हिंदी है, इंग्लिश है, उर्दू है, संथाली, बांग्ला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया और संस्कृत में से कोई भी एक भाषा आपको चूज करना है। नेक्स्ट है आपका पेपर थर्ड। पेपर थर्ड में आपका सामान्य ज्ञान एवं समसामयिकी, इनमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, हंड्रेड मार्क्स के लिए पूछा जाएगा और आपका समय दिया जाएगा इसमें आपका दो घंटे का। इसका भी सिलेबस वही रहेगा जो क्लास वन टू फाइव में हम लोग डिस्कस किए थे। अभी फिर हम डिस्कस करेंगे इस पर जब डिटेल सिलेबस पर जाएंगे। ये आपका एग्जाम पैटर्न है, इसके बाद जस्ट उस पर आ रहे हैं हम लोग कि हर एक पेपर में आपका डिटेल सिलेबस क्या रहेगा। उसके बाद सबसे जो मेन चीज आपको समझना है वो पेपर फोर समझना है, क्योंकि पेपर फोर जो है वो सबके लिए अलग अलग है। सभी के लिए अलग अलग क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि कोई गणित या भाषा विज्ञान शिक्षक हो सकते, कोई गणित एवं विज्ञान शिक्षक हो सकते हैं, कोई सामाजिक विज्ञान शिक्षक हो सकते हैं, कोई भाषा शिक्षक हो सकते हैं। तो अगर आप गणित एवं विज्ञान शिक्षक वाला पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको टोटल यहाँ पर पांच सेक्शन से क्वेश्चन पूछा जाएगा। कितना सेक्शन रहेगा? पांच सेक्शन। बट उनमें से आपको तीन सेक्शन से ही आंसर देना है। कितना सेक्शन का आंसर देना है? तीन सेक्शन का। पांच सेक्शन क्या क्या है? गणित है, भौतिकी है, रसायन शास्त्र है, वनस्पति विज्ञान और प्राणी विज्ञान। पांच सेक्शन से क्वेश्चन जरूर रहेगा, बट आपको आंसर तीन सेक्शन का ही देना है। हर एक सेक्शन में जो आपका मार्क्स रहेगा साठ साठ मार्क्स का डिवीजन रहेगा, साठ साठ मार्क्स का डिवीजन रहेगा और टोटल आपका नंबर हो जाएगा 180 क्वेश्चन 180 मार्क्स के लिए। बट इसमें और एक ट्रिक है जो नोट करके लिखा हुआ है कि ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आप दो सब्जेक्ट का तैयारी करके जाएंगे और थर्ड वाला में कोई तैयारी नहीं करेंगे तो आपका मेरिट बनने में दिक्कत आ जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ बोला गया है कि तीनों तीन जो विषय है आपका उक्त विषय में 33% अंक लाना अनिवार्य होगा। यानी कि यहाँ पर अगर आप गणित लिए तो गणित में भी आपका 33% मिनिमम मार्क्स आना चाहिए। फिर आप मान लेते हैं फिजिक्स लिए है तो फिजिक्स में भी मिनिमम आपका 33% मार्क्स आना चाहिए। और अगर आप रसायन शास्त्र लिए है तो वहां से भी आपका 33% मार्क्स लाना अनिवार्य है। या 33% मार्क्स का जो कट ऑफ रेंज है वो आपको पार करना ही होगा। फिर आप जितना मार्क्स लाए वो आपके ऊपर है, बट 33% का मिनिमम मार्क्स जो है वो तीनों पेपर में आपका आना चाहिए। ये आपका यहाँ पर ट्रिक है। समझ में आ रहा है ना आपको सिलेबस? सिलेबस समझ में आ रहा? अगर नहीं आ रहा तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे कि कहाँ दिक्कत हुई, फिर उस पर आपको क्लेरिफाई करेंगे। जितना कोशिश कर रहे हैं हम, ये जो खिचड़ी बना के रखा है सिलेबस का, उसको हम ईजी करने की कोशिश कर रहे हैं। सेकंड हम लोग बात करेंगे सामाजिक विज्ञान शिक्षक का। इसमें टोटल आपका सात सेक्शन है। कितना सेक्शन है? सात। कलर चेंज कर देते हैं पेन का तो समझने में आपको बेहतर होगा। इसमें आपका सात सेक्शन है। कितना सेक्शन है आपका? सात सेक्शन है। सात सेक्शन में से आपका तीन सेक्शन का ही आपको आंसर देना है। कितना सेक्शन का आंसर देना है? तीन सेक्शन का ही आंसर देना है। सात सब्जेक्ट क्या क्या है इसमें आपका? इतिहास है, भूगोल है, राजनीति विज्ञान है, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, लेखाशास्त्र और व्यापार अध्ययन।
और इसमें भी वही कैटेगरी है, तीन में से आपका 180 टोटल मार्क्स है, जिसमें साठ साठ पूछा जाएगा और इन साठों साठों में से आपको 33, 33, 33, 33 ये आपको लाना अनिवार्य है। 33 मार्क्स इसमें भी, 33 मार्क्स इस सब्जेक्ट में भी, 33 मार्क्स इस सब्जेक्ट में भी आपको लाना अनिवार्य है। समय आपको दिया जाएगा तीन घंटा का 180 क्वेश्चन के लिए, तो टाइम को लेकर कोई दिक्कत नहीं। बट टाइम को लेकर दिक्कत यह है कि आपको दिन भर चार पाली में एग्जाम देना है, नौ घंटा एग्जाम देना है। कैसे इसको मैनेज करेगा, कितना दिन में करेगा, वही लोग जानते हैं। अब हम लोग आएंगे भाषा शिक्षक पर। भाषा शिक्षक पर कौन कौन सा लैंग्वेज है, टोटल 180 मार्क्स है, बट इसमें भी एक ट्रिक है, समझिएगा। इसमें भी, इसमें क्या है, हिंदी है, इंग्लिश है, उर्दू है, संथाली है, बांग्ला है, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, नागपुरी, पंचपरगना, इन सारा है। तो इनमें से जो है आपका सम्मिलित रूप से 50% क्वेश्चन ही पूछा जाएगा, यानी 180 को हम लोग डिवाइड कर देंगे तो 90 90 बच हो जा रहा है आपका। तो 90 मार्क्स का क्वेश्चन जो रहेगा आपका, 90 क्वेश्चन आपका ये जो भाषा दिया गया अधिसूचित भाषा इससे रहेगा। और ये जो 90 है ना, इस ये वाला जो जो आपका क्वेश्चन रहेगा वो इंग्लिश से रहेगा। किससे रहेगा, इंग्लिश से। देखिए यहाँ पर दिमाग देखिए JSSC का, JSSC नहीं जो स्कूल एवं साक्षरता विभाग सिलेबस को फ्रेम किया था। तो यहाँ पर देखिए आपसे क्या क्या टेस्ट करवा रहा है। पहले आपकी ये लैंग्वेज टेस्ट कराया, ऊपर में आपका एक लैंग्वेज टेस्ट कराया, थर्ड में आपको फिर एक लैंग्वेज टेस्ट करा रहा, और फिर आपका यहाँ इंग्लिश भी दे दिया गया है। इंग्लिश से फिफ्टी परसेंटेज और जो भाषा आप चूज करेंगे उनमें से फिफ्टी परसेंटेज, और फिर दोनों में से आपका thirty three thirty three percentage marks लाना अनिवार्य होगा आपको, तो ही आपका मेरिट पेपर में मेरिट बनेगा, मेधा सूची तैयार होगा आपका। तो टोटल अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर टोटल आपका जो 480 मार्क्स के लिए आपका पेपर होगा, जिनमें से 100 मार्क्स आपका क्या रहेगा, क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा, और 380 पर आपका मेरिट बनेगा। तो चलिए अब हम लोग डिटेल सिलेबस पर चर्चा कर लेते हैं। डिटेल सिलेबस में देखिए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ बताया गया है कि पेपर वन जो है आपका वो झारखंड अधिवेद परिषद द्वारा पाठ्यक्रम के आधार पर होगा। जो लैंग्वेज पर होगा आपका मैट्रिक लेवल पर है, तो मैट्रिक लेवल का जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग होगा। पेपर टू का सिलेबस हम लोग देखेंगे जो परिशिष्ट थर्ड पर, थर्टीन पर है, और पेपर थर्ड जो है आपका इसका जो सिलेबस होगा, जो इंटरमीडिएट वाला हम चर्चा किए थे अभी फिर दिखा रहे हैं आपको, उसी के अकॉर्डिंग होगा। बट इसका जो लेवल होगा वो स्नातक स्तर का होगा। किसका स्तर का होगा, स्नातक स्तर का। तो पेपर थर्ड वाला सिलेबस आपको दिखा देते हैं, फिर बाद में हम लोग लैंग्वेज वाला में चले जाएंगे और भाषा वाला में चले जाएंगे, और गणित शिक्षक और विज्ञान शिक्षक पर। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे पेपर थर्ड का सिलेबस। ये किसका सिलेबस है, पेपर थर्ड का सिलेबस है आपका। पेपर थर्ड में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, जिसमें जीके एंड करंट अफेयर्स है। और ये सिलेबस जो है JSSC सीजीएल का जो सिलेबस है उसी को हुबहू उठा दिया गया है यहाँ पर। यहाँ अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, भारतीय भाषाएं, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, इन सारे चीज़ों पर, इन सारे चीज़ों पर वीडियोस भी आपको मिलते रहेगा, क्लासेस वगैरह होती रहेगी, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लीजिए चैनल को। फिर सामान्य विज्ञान से आपका क्लास टेंथ लेवल तक का आपका सामान्य क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्लास टेंथ लेवल पर आपको साइंस पर पकड़ बनाना है। मैथ्स आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, अंकगणित पूछा जाएगा, प्राथमिक बीजगणित पूछा जाएगा, ज्यामिति, सामान्य त्रिकोणमिति, क्षेत्रमिति, इन सारी चीज़ों पर आपका रहेगा, जिसका लेवल आपका क्लास टेंथ रहेगा। रीजनिंग से आपका देख पा रहे होंगे, रीजनिंग से सवाल आएगा, कंप्यूटर से आएगा और झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान भी आएगा। अब हम लोग चलिए चलते हैं नेक्स्ट पेपर फोर की ओर चलते हैं। कहाँ चलते हैं, paper third and paper paper four चलते हैं। चलिए पेपर फोर हम लोग देखते हैं।
पेपर टू आपका समझ में आ गया। पेपर टू कहाँ था, पेपर टू पर एक बार फिर देख लेते हैं, एक मिनट। हाँ, पेपर टू, पेपर टू ठीक, यहाँ पेपर टू हो गया। पेपर टू का सिलेबस और पेपर फोर का सिलेबस अब हम लोगों का बच गया। तो paper two and paper four का सिलेबस की ओर जाते हैं। पेज में लिख देते हैं, पेज नंबर।